गुड मॉर्निंग, आज है सेकंड मार्च वीकली एक्सपायरी और यह है intraday idea morning update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। आज है वीकली एक्सपायरी तो आप लो कैपिटल के साथ ट्रेड करें। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का मार्केट सेटअप। भारतीय इक्विटी बेंचमार्क ने 1 मार्च को हाई लेवल पर वापसी की। सभी क्षेत्रों में खरीदारी के बीच 8 दिनों की गिरावट का सिलसिला टूट गया। सेंसेक्स करीब 448.96 अंक या 0.76% बढ़कर 59,411.08 पर और nifty 146.90 अंक या 0.85% बढ़कर 17,450.90 पर था। बाजार ने मार्च की शुरुआत मजबूती के साथ की और दिन चढ़ने के साथ प्रॉफिट भी बढ़ा। फरवरी में अच्छी ऑटो बिक्री संख्या और 1.5 करोड़ रुपए के जीएसटी संग्रह ने मार्केट में रैली का कार्य किया। बेंचमार्क इंडेक्सों ने मासिक ऑटोमोटिव वॉल्यूम नंबरों और कम महीने में स्वस्थ जीएसटी संग्रह के कारण आखिरकार आज के व्यापार में हरे रंग का स्वाद चखा है। क्वार्टर चार के दौरान 5% जीडीपी, यहां तक कि स्ट्रीट ने आज तीसरी तिमाही के जीडीपी नंबरों पर प्रतिक्रिया व्यक्त की। बाजार आगे की ओर देख रहे हैं। हालांकि आज के सत्र में निश्चित रूप से कई पीएसयू बैंकिंग शेयरों में निवेशकों की दिलचस्पी देखी गई, जिसमें काफी सार्थक सुधार हुआ था। सभी सेक्टोरल इंडेक्स हरे निशान में बंद हुए। nifty मेटल इंडेक्स में 4% और पीएसयू बैंक इंडेक्स में 3% की बढ़ोतरी हुई। nifty ऑटो, बैंक, सूचना प्रौद्योगिकी इंडेक्स में 1% की तेजी रही। 7 बजे की क्लोजिंग के हिसाब से sgx nifty ट्रेड कर रहा फ्लैट नेगेटिव 30 पॉइंट्स 17,491 के लेवल पे एंड ग्लोबल मार्केट भी फ्लैट क्लोज हुए। मिले जुले डेटा का सेगमेंट को देखते हुए उम्मीद है कि अपना इंडियन मार्केट आज फ्लैट ओपन होने की संभावना है। डॉव जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज 5.14 अंक या 0.02% बढ़कर 32,661.84 पर, एस एंड पी 518.76 अंक या 0.47% की गिरावट के साथ 3,951.39 पर और नैस्डैक कंपोजिट 76.06 अंक गिरा या 0.66% से ग्यारह तीन सौ उनासी डॉट अड़तालीस। कैटरपिलर के शेयरों में 3.81% की वृद्धि के बाद डॉ फ्लैट निशान के पास रहा। यह एक संघ के साथ एक अस्थायी सौदे पर पहुंच गया था जो इसकी 4 सुविधाओं में श्रमिकों का प्रतिनिधित्व करता है। मेटल, टेक्नोलॉजी, बैंकिंग और फाइनेंशियल सेवाओं, ऑटो और ऑयल और गैस नामों में लाभ के कारण nifty ने मार्च की शुरुआत एक सकारात्मक नोट पर की, जो 1 मार्च को हाई लेवल पर समाप्त होने के लिए 8 दिनों की गिरावट को रोक रहा था। 17,360 पर उच्चतर खुलने के बाद पूरे सत्र के दौरान इंडेक्स 17,468 के उच्च स्तर पर पहुंचने के लिए ऊपर की ओर बना रहा। इंडेक्स 147 अंक बढ़कर 17,451 पर बंद हुआ। इसने डेली चार्ट पर एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया और पिछले 8 देने के लोअर हाई और लोअर लो पैटर्न को ब्रेक कर दिया। इंडेक्स निर्णायक रूप से 17,392 के 200 डेली मूविंग एवरेज से ऊपर चढ़ गया। यदि इंडेक्स ऊपर की रैली को बनाए रखता है और 17,600 से ऊपर बंद होता है तो 17,800 से 18,000 प्रमुख रेजिस्टेंस एरिया होने की उम्मीद है, जिसमें 17,300 पर सपोर्ट के साथ देखा जा सकता है।
वीकली ऑप्शन डेटा के हिसाब से अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट 17,500 स्ट्राइक के बाद 17,600 स्ट्राइक पर देखा गया, जो आने वाले सत्रों में nifty के लिए 17,500 स्ट्राइक पर कॉल राइटिंग के साथ महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस एरिया होने की उम्मीद है। पुट साइड पर अधिकतम ओपन इंटरेस्ट 17,400 स्ट्राइक पर था, उसके बाद 17,300 स्ट्राइक, जो शॉर्ट टर्म में सपोर्ट एरिया के रूप में कार्य करने की उम्मीद है। bank nifty भी तेजी के साथ बंद हुआ और चार सौ उनतीस अंक या एक प्रतिशत बढ़कर चालीस हजार छह सौ अट्ठानवे पर बंद हुआ। इंडेक्स ने डेली चार्ट्स पर एक बुलिश कैंडल बनाया, जो लगातार दूसरे सत्र के लिए हायर हाई और हायर लो बना रहा। उच्च अंत पर यह इकतालीस हजार की ओर बढ़ सकता है। निचले सिरे पर सपोर्ट चालीस हजार चार सौ पर रखा जा सकता है। Momentum oscillator relative strength index bullish crossover में है। डेली आरएसआई पर एक डबल बॉटम फॉर्मेशन सकारात्मक गति प्रदान करने की संभावना है। वीकली ऑप्शन डेटा के हिसाब से अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट इकतालीस हजार स्ट्राइक के बाद चालीस हजार आठ सौ स्ट्राइक पर देखा गया, जो आने वाले सत्रों में nifty के लिए इकतालीस हजार स्ट्राइक पर कॉल राइटिंग के साथ महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस एरिया होने की उम्मीद है। पुट साइड पर अधिकतम ओपन इंटरेस्ट चालीस हजार पाँच सौ स्ट्राइक पर था, उसके बाद चालीस हजार तीन सौ स्ट्राइक, जो शॉर्ट टर्म में सपोर्ट एरिया के रूप में कार्य करने की उम्मीद है। एनएसई पर उपलब्ध अंतिम आंकड़ों के अनुसार विदेशी एफआईआई ने 425 करोड़ रुपए के शेयर बेचे, जबकि डीआईआई ने फर्स्ट मार्च को एक हजार चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए के शेयर खरीदे। यस्टरडे इंडिया विक्स, जो अगले 30 दिनों में अपेक्षित बाजार की अस्थिरता को मापता है, सात दशमलव तीन पाँच प्रतिशत लुढ़का और अब आ गया है बारह दशमलव नौ नौ के स्तर पर। intraday स्टॉक्स का video pin comment and description में दिया है, आप देख सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.